अस्सलाम उलेकुम तो स्वागा थे आप सभी का ग्यापनिकेडमी के इस नय और लेटिस्ट वीडियो में और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टिंथ क्लास के उर्दू के दरक्षा के किताब से चैप्टर नमबर 14 पढ़ाने जा रही हूं जो कि एक मक्तूब है मक्तूब मैं आप लोगों को बता चुकी हूं मक्तूब को ही खत बोलते हैं या फिर इंग्लिस में लेटर नहीं तो हिंदी में पत्र या फिर चिट्थी कहते हैं ठीक है तो यह जो चैप्टर है यह मक्तूब है जो कि हम लोग यह दूसरा मक्तूब पढ़ रहा है चैप्ट थाइटल का क्या दे दिया गया है अपनी बेटी सोग्रां के नाम क्योंकि यह अपनी बेटी कोई खत्लिखें इसलिए दया धीए ठीक तो यहां तक आप लोग को समझ में आगे हैं कि इस अफ़कर जो हैं कि मक्तूब सोबाज के बारे में जाने लेते हैं, फिर हम ुस खत को पढ़ेंगे और जानेंगे और समझेंगे कि अब्द mina गफूर सोबाज जो है, अपनी बेटी से क्या क्या बाते 키 हैं, और कौन-कौन सी बाते बताएं अपनी बेटी को, फिलाल तबी अब्दुलगफूर शोहबाज के बारे में समझे देखिए इनका पूरा नाम जो है ना वो है सेद मुहमद अब्दुलगफूर और इनका तखल्स है शोहबाज ये जब अपने शेर वशायरी लिखा करते थे ना तो लाश्ट लाइन में शोहबाज यूज करते थे तो अब्दुलगफूर शोहबाज जो है ना उनका पूरा नाम सेद मुहमद अब्दुलगफूर था और शोहबाज तक खल्स रखने के वज़ा से ये अब्दुलगफूर शोहबाज के नाम से मशूर हो गया है ठेक है और इनकी पैदाईश सर मेरा बाढ़ में हुई है डेट अब्दुलगफूर शोहबाज जब 20 साल के थे ना तो उनकी शादी हो गई किस से शमसुन निसा खातून से ठीक है लेकिन उनकी बेगम जो है वो दस बर्सों तक ही जिन्दा रह पाई जो शमसुन निसा खातून है ना वो दस सालों तक ही जिन्दा रह पाई उनकी दस साल तक मतलब वो अपनी शादी को निभा पाई और उसके बाद से उनका इंतकाल हो गया यानिकि उनकी मौत हो गई फिर मौत होने के बाद उनकी पहली बेवी का मौत होने के बाद उन्होंने दूसरी शादी कर ली डॉक्टर नजीर एहमद की साली अस्रफस नहीट Hugo अदूजू नहीं एक gives me में ठीक है आगे बढ़िए फिर मजमून निगारी का शौक फलने लगा अब यह मजमून यानि कि निबंद लिखना शुरू कर दिये ठीक है और उर्दू अखबार दारुल संतनत और 1880 भी में इस्ट इंडिया कंपनी में वह मदीर हुए देखे उर्दू का जो अखबार दारुल संतनत 1880 भी में वह इस्ट इंडिया कंपनी के मदीर यानि की इडिटर बन गए उस अखबार के इडिटर संपादक आप बोल सकते हैं ठीक है और अवद पंच जो की लखनव में जो थे उसा नाम है ठीक है ऑवद पंच का अखबार लखनव में में और अवद का मतलब अखबार जो हैं लखनव में इन्होंने लिखने लगए और सण हो गया और जब इनकी दूसरी बिविका इंतकाल हुआ ना तो आरॉंगाबाद के प्रोफेसर रहे और नहीं भौपाल के डिरेक्टर ठीक है और यह मतलब अब लिखना ही शुरू कर दिये नजम नहीं मजमून लिखना शुरू कर दिये खत लिखना शुरू कर दिये ठीक है औ के बाद से इनकी कुछ नजमों यान की कवीता का नाम आप लोके बुक में दिया गया है जिसे की सालगीरा मुबारक हजूर निजामुद्दीन और निजामुद्दीन खुदा की रह्मत तीन खंसे आनून और किस्मत यह सब क्या है अब्दुलगफुर रबाद की नजम है इन बाचे नवाबी दर्बार और मुकालात जमालिया जिन्दगी बे नजीर यह क्या है इनका क्रियेशन है तस्नीफ है और अंत में अब्दुलगफुर शहबाद का इंतकाल यान कि उनकी मौत हो गई है तीस नवंबर उनैस्सा आठिस्वी को तो यह हो गया शहबाद जो है अपनी बेटी सुगरा को जो खत लिखे हैं उसमें क्या क्या बाते बताएं अपनी बेटी को और कौन-कौन सी बाते की हैं ठीक है तो चलिए मैं आप लोगों का उर्दू के दरक्षा का बुक ठीक है और यह चैप्टर है कि अधे यहां से आप लोगों का ख तुम्हारी अम्मी खत क्यों नहीं लिखती मिजाज तो उनका अच्छा है उमीद है तुम्हारा सबक नागा ना होता होगा देखी कितना अच्छा शुरुवात की हैं वो बोल रहे हैं कि क्यों जी सोगरा अपनी बेटी को क्यों जी सोगरा तुम्हारी अम्मी खत क्यों नहीं लिख रही है उनका तबियत तो ठीक ठाक है और उमीद है कि तुम अपना सबक के नागा नहीं कर रही होगी यानि कि तुम अपनी पढ़ाई कर रही होगी ठीक है और हकू के अउलाद के शेर जब तुम जबानी पढ़ती थी और तुम्हारी छोटी बहन भी सांट साथ पढ़ तो उन तुम दोनों के लिए ना मेरे दिल से दुआ निकलती थी ठीक है बुश्रा को तुम मिरातुल उलूम थोड़ा थोड़ा पढ़ाती रहो तो अच्छी बात है मैंने तुम्हारी अम्मा को पढ़ाया वह माशाला तुमको पढ़ाती है तुम भी अगर बुश्रा को पढ पढ़ाया था और तुम्हारी अम्मी तुमको पढ़ाई अब तुम अपनी छोटी वहन यानि की बुश्रा को पढ़ाओ तो क्या मजाईका है क्या चला जाता है ठीक है उसके बात से हकूक अउलाद जब तुम तमाम कर लोगी मैं तुमको जरूर इनाम दूँगा राहे नि मैं अभी आ नहीं सकता राहे निजात के तमाम होने में अभी देर है अभी मुझे आने में बहुत ज़्यदा देर है तो मैं वादा तो नहीं कर सकता कि मैं आउंगा लेकिन हां देखी आगे लिखे हैं मैं खुदा ने चाहा तो मुहरम की तातील में आउंगा बोल रहे हैं क देखो तयार रहना जब मैं आऊँ तो ऐसा नहो कि तुम अपना किताब ठीक से ना पढ़ सको मेरे सामने ठीक है आगे बढ़िये इखलाक हिंदी का आमुखता तुम रोज नहीं पढ़ती भाई या बात अच्छी नहीं अगर छोड़ दोगी भूल जाओगी और की कराई मेहन मेहनत बरबाद होगी इखलाक हिंदी नाम का कोई किताब है तो बोल रहे हैं कि उसको तुम रोज नहीं पढ़ती हो भाई अच्छी बात नहीं है अगर तुम छोड़ दोगी तो भूल जाओगी और की कराई मेहनत बरबाद हो जाएगी ठीक है आगे बढ़िये इधर में अ असगरी को देखने नहीं गया तो क्या हुआ लोगे से तो मालूम चल रहा है कि वह गजब की तरक्की कर रही है गजब की मतलब वह पढ़ाई कर रही है पढ़ने में बहुत ज़्यदा तेज है तो अगर तुमको पढ़ने में शौक है तो तुम चाहो तो दो चार महीने में मेहनत करके असगरी को भी पीछे छोड़ सकती हो यानि कि असगरी से भी तुम तेज बन सकती हो यहां पर अप्दुलगफूर शौबाद अपनी बेटी की कंपेर दूसरी लड़की से किये हैं ताकि उनकी बेटी के अंदर जुनून जग सके पढ़ाई की और वो पढ़ने पर ध्यान दे और उस लड़की से भी बहुत ज़्यदा इंटेलिजेंट हो जाए ठेके तो देखें कंपेर इस वेरी इंपोर्टेंट बहुत सारे टीचर है बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर है जो कहते हैं कि कंपेर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए जी बिल्कुल कंपेर क करका कुछ सिखाया जाता है कि दुसे वह बिल्को के साथ दूसरे बच्यों के साथ कंपेर करके ही लाया जाता है तभी उस बच्चे के अंदर सीखने की चाहत आती है कि हम मुझको भी इस तरह पढ़ाई करना चाहिए मैं आप लोग को बोल रहे हूं compare करना चाहिए लेकिन compare करके अपने आपको कम आकना ये गलत है compare अपने से छोटी लोगों के साथ नहीं करना चाहिए नहीं तो जब आप अपने से छोटी लोगों से compare करना शुरू कर देंगे तो आप अपने आपको दिविष्ट समझनी लगेंगे वो लेगेंगे कि मेरे जैसा इंसान तो कोई है ही नहीं compare करना है लेकिन अपने से बड़े और intelligent लोगों से जो आप select कर लिए है कि मुझे डॉक्टर बना है तो डॉक्टर का compare अपने से कीजिए और डॉक्टर में जो भी गुड होता है वो अपने अंदर लाईए ध्यान में रखना है यहां पर बात पर बात आई तो मैं आप लोगों को बता दी चलिए आगे बढ़े ही है लिखा है कि मुझे को चार पांच रोट से एक दंबल सक्त सता रहा है अब किसे कदर आराम हुआ है डॉक्टर अब्दुल गफूर श्रभाद जो है अपनी बेटी से बोल रहे है कि मुझे चार पांच रोट से यानि कि चार पांच दिनों से एक दंबल सक्त एक बिमारी है जो मुझे को सता रहा है लेकिन अभी कुछ कदर आराम है और मैंने यह खत साफ साफ लिखा है यकीन है गोर करोगी तो बेगार किसी की मदद के आप पढ़ लोगी बुश्रा को दूआ को और अपनी नानी को खिदमत में तसलीम बोल रहें कि मैंने यह खत लिखा है बिलकुल साफ साफ और सिंपल लफजों में लिखा है गोर करोगी न तो तुम बेगार किसी मदद के खुद सही पढ़ लोगी ठीकी और बुश्रा को यानकी अपनी छोटी बहान को दूआ को और तुम अपनी नानी को मेरे तरफ से सलाम बोल देना और लास्ट में अब्दुलगफूर जो है अपना नाम लिख दिये हैं तो यह था अब्दुलगफूर श्रभाज का खत जो कि उन्होंने अपनी बेटी को लिखा था कोई भी कमफीजोन हो इस चैप्टेट से रिलेटेड आप हमें कमेंट करकर पूर्च सकते हैं जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और उसके बाद से वीडियो को शेर कर दीजी अपने पोड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज्यादा उसको उन्यादा शेर कर दीजे और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ताकि मेरी रोज आने वाली और वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तो फिर बिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहिंद और खुदा हाफिज